नमस्ते फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रेणुका और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का टॉपिक होम्योपैथी से थोड़ा हटकर है। आज हम हमारे शरीर के 70% हिस्से के बारे में बात करेंगे। हाँ दोस्तों, पानी हमारे शरीर का 70% हिस्सा बनाता है और इस पानी को हमारे शरीर में मेंटेन रखने के लिए यह जानना ज़रूरी है कि इस पानी की हमें कितनी मात्रा की ज़रूरत होती है, हमें कैसे पीना चाहिए और कब पीना चाहिए। दोस्तों, पानी पीने को लेके सबकी अपनी अपनी राय होती है। कोई बोलता है ज़्यादा पियो, कोई बोलता है कम पियो, कोई बोलता है गर्म पियो, कोई बोलता है हल्का गर्म पियो। मैं आपको यह सब नहीं बताऊंगी। दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि इन सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि आप अपने शरीर को समझें, अपने बॉडी टाइप को समझें, अपने आसपास के वातावरण को समझें और सबसे ज़्यादा ज़रूरी अपने डेली रूटीन को समझें। आप कितनी फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, आपका काम कैसा है, इस तरह से। तो दोस्तों, आज हम हमारे शरीर की इम्पॉर्टेंट ज़रूरतों में से एक पानी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पानी हमारे शरीर में बहुत सारे काम करता है, जैसे कि ऑक्सीजन और दूसरे पोषक तत्वों को यहाँ से वहाँ ट्रांसपोर्ट करता है। नंबर 2, हमारे लिवर और किडनी को वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने में ये पानी हेल्प करता है। नंबर 3, ये मिनरल्स और विटामिन्स को एब्जॉर्ब करने में भी हमारे शरीर की मदद करता है। जोड़ों में लुब्रिकेंट मीन्स चिकनाई का काम करता है और हमारे मुंह, आंख और नाक को नमी देता है। और लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट रोल इसका ये है कि ये हमारे बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। दोस्तों, अब बात करते हैं हमारे शरीर को पानी की कितनी मात्रा की ज़रूरत होती है और वो किन बातों पर निर्भर करता है। मोटा मोटा ये 4 बातों पर निर्भर करता है। नंबर 1, हम किस तरह के क्लाइमेट में रहते हैं। यदि हॉट क्लाइमेट में रहते हैं तो पानी की ज़रूरत ज़्यादा होती है और यदि ठंडे क्लाइमेट में रहते हैं तो पानी की ज़रूरत शरीर को कम होती है। अब नंबर 2, हमारा शरीर किस तरह की फिजिकल एक्सरसाइज या काम करता है। यदि ज़्यादा काम करता है, ज़्यादा फिजिकल एक्सरसाइज करता है तो शरीर को ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। नंबर 3 पे होता है कि हमारे शरीर के वजन के हिसाब से भी पानी की मात्रा डिपेंड करती है। और लास्ट नंबर 4 है कि यदि किसी बीमारी में पानी की मात्रा ज़्यादा भी लेनी पड़ती है और किसी बीमारी में पानी की मात्रा कम भी करनी पड़ती है। यदि बीमारी की बात करें तो फीवर में बॉडी का टेम्परेचर हाई होता है तो बॉडी को हाइड्रेटेड रखने की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे ही लूज मोशंस वगैरह में भी बॉडी को हाइड्रेटेड रखने की ज़रूरत पड़ती है। पर किसी और बीमारी, कभी कभी किसी दूसरी बीमारी में पानी कम पीने की भी सलाह दी जाती है।
दोस्तों याद रखिए, हमें फल, सब्जी और दूसरे खाने के आइटम से भी पानी मिलता है, इसलिए शरीर में कितनी मात्रा में पानी की जरूरत होती है यह फिक्स अमाउंट तो नहीं बता सकते, लेकिन फिर भी एक एवरेज 2.5 से 3 लीटर पानी की जरूरत हमारे शरीर को रोजाना पड़ती है। दोस्तों एक और जरूरी बात, हमें ज़्यादा पानी भी नहीं पीना है, क्योंकि ज़्यादा पानी पीने से शरीर में सोडियम का लेवल कम हो जाता है, उसे हम hyponatremia की कंडीशन बोलते हैं। इसमें पूरे शरीर में सूजन आ जाती है, स्पेशली ब्रेन में भी इसमें सूजन आ सकती है। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कब और कैसे पानी पिए। दोस्तों जब प्यास लगे तब पानी पिए, जितनी प्यास लगे उतना पानी पिए। बस आपको स्पीड पे ध्यान रखना है, ना बहुत धीरे पानी पिए, ना ही बॉटल से जल्दी जल्दी गटकना है। पानी इस तरह से पिए कि पानी हमारे मुंह के सलाइवा को फूड पाइप से ले जाते हुए स्टमक में ले जाए और स्टमक के एसिड के लेवल को न्यूट्रलाइज कर दे। फ्रेंड्स, सुबह उठते ही सबसे पहले पानी पिएं। ये हमारे मुंह के सलाइवा को फूड पाइप से ले जाता हुआ स्टमक में ले जाता है, जिससे हमारा डाइजेशन इम्प्रूव होता है। और ना ही पानी बहुत गर्म हो और ना ही ठंडा, एक रूम टेम्परेचर पर पानी को होना चाहिए। सर्दियों के मौसम में कभी कभी ल्यूक वार्म वाटर पी सकते हैं। खाना खाने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना चाहिए और खाना खाने के पहले लगभग 20 मिनट तक पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि पानी की प्रॉपर्टी होती है ठंडी, तो वो खाने पचाने की क्रिया को थोड़ा धीमा कर देता है। एक और जरूरी बात, रात को सोते वक्त पानी कम पिए, ये हमारी स्लीप साइकिल को डिस्टर्ब करता है। दोस्तों इस पूरे लॉन्ग डिस्कशन के बाद आप खुद समझ लीजिए कि आपको कितना पानी पीना है, कब पीना है और कैसे पीना है। लास्ट में एक जरूरी बात जो मेरे पेशेंट हमेशा कंप्लेन करते हैं कि प्यास ना लगे तो पानी कैसे पिए। उस वक्त जो मैं उनसे शेयर करती हूँ, मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, जब भी प्यास लगे तब तो आप 2-3 गिलास पानी दिन भर में कवर कर ही लेंगे, लेकिन यदि प्यास नहीं लगती है तो आप पानी को दूसरे तरीके से पी सकते हैं, दूसरा कोई ड्रिंक बनाकर पी सकते हैं, आप छाछ के फॉर्म में पी सकते हैं, आप उस पानी में सौंफ डाल के आप सौंफ का पानी बनाकर पी सकते हैं। क्योंकि मेरे ऑब्जर्वेशन से ये देखा गया है कि सादा पानी पीने में कम आता है, लेकिन यदि आप उसको फ्लेवर्ड बना लेते हैं तो पानी की क्वांटिटी हम ज़्यादा ले लेते हैं। और यदि उसमें कोई हेल्दी कंटेंट डालेंगे, जैसे कि सौंफ डाला और भी दूसरे कंटेंट डाले, तो वो पानी हेल्दी हो जाता है। तो दो तरह से लाभकारी हो गया, एक पानी का लाभ मिलेगा और दूसरे उस हेल्दी इंग्रेडिएंट का भी आपको लाभ। यदि आपको मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like, share and subscribe my video, my channel.